Hello everyone, welcome back to my channel. तो दोस्तों स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पर, जहां हम करते हैं बातें फैशन, ब्यूटी, लाइफस्टाइल, पूजा पाठ से जुड़े हुए ऑल इन टॉपिक पर, और मैं आपके साथ शेयर करती हूँ अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस। तो दोस्तों हरे कृष्णा, राधे राधे, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। मैं भी ठीक हूँ, थोड़ा सा कोल्ड हुआ है, वैसे मैं ठीक हूँ। तो आज का जो वीडियो है वो तुलसी विवाह से संबंधित है। बहुत सारी महत्वपूर्ण चीज़ें जो है वो इसमें है, ठीक है। दो तरीके हैं। बहुत सारे लोगों का कमेंट मेरे पास आया कि दीदी हमारी इतनी क्षमता नहीं है, हम पूरे विधान के साथ तुलसी विवाह का आयोजन नहीं कर सकते। और तुलसी विवाह का आयोजन कोई मजाक नहीं है, कोई खेल नहीं है। प्रॉपरली जैसे हम अपनी बिटिया का विवाह करते हैं, बिल्कुल वैसे ही हम तुलसी जी का भी विवाह करते हैं। जैसे कि एक दिन हल्दी की रस्म, तेल की रस्म, मेहंदी की रस्म, फिर संपूर्ण रूप से उनके विवाह का आयोजन, पति पत्नी का योगदान, तुलसी जी का कन्यादान, पूरा दान दहेज का सामान, और फिर हम उन्हें किसी अलग व्यक्ति को कर देते हैं विदा। एक तो ये तरीका होता है कि आप संपूर्ण, जैसे आप अपनी बेटी का विवाह का आयोजन करते हैं, ठीक वैसे ही आप आयोजन करें, जिसमें दस पचास लोग आपके परिवार के भी आएंगे, खाना पीना सब प्रॉपर तरीके से, उनकी विदाई, उनके सम्मान का पूरा ख्याल। एक तो इस तरीके से। दूसरे तरीके से क्या, अगर आपकी क्षमता नहीं है, इस दिन आप सामान्य रूप से तुलसी जी का विवाह और पूजन कैसे कर सकते हैं? देखिए विवाह तो उनका बहुत पहले हो गया है, ठीक है, फिर भी चूंकि हम तुलसी विवाह उत्सव मना रहे होते हैं, वो हम कैसे करें? बहुत सारे लोगों का कमेंट था कि दीदी तुलसी विवाह के लिए क्या हमें नई तुलसी लानी होती? नहीं, नई तुलसी नहीं लानी होती, जो तुलसी आपने लगा रखी है उन्हीं का करते हैं। क्यों? हमने भाई हम शादी करने के लिए नई बिटिया थोड़ी खरीद के लाते हैं ना, नई बिटिया पैदा करते हैं। भाई जो बिटिया हमने पैदा की होती है उसे पालते हैं, पोसते हैं, बड़ा करते हैं, संस्कार देते हैं, उसके बाद हम अपनी बिटिया का दान करते हैं। ठीक वैसे जो तुलसी जी आपने लगा रखी हैं उनका ही आप विशेष रूप से पूजन करिए। या फिर कहीं कहीं ऐसा होता है ना, कुछ लोग एक्स्ट्रा में तुलसी लगाए, जैसे हमारे यहाँ इक्कीस या अब जो ना पच्चीस छब्बीस पेड़ हो गए तुलसी जी के, <laughs> मैंने इक्कीस लगाए तो वो ना बीज गिरने से दो चार और निकल आए। तो कुछ लोग एक्स्ट्रा लगाए रहते हैं, उनकी भी सेवा करते हैं, तो आप उनसे भी कर सकते हैं। इसे कैसे कर सकते हैं? जैसे देव उठनी एकादशी की आप पूजा करेंगे, उसी समय आप तुलसी जी को भी बगल में बैठा लें, श्री शालिग्राम जी के बगल में, और किस तरीके से विवाह कर सकते हैं, बहुत छोटी सी विधि मैं आपको बता रही हूँ। जब आप देव उठनी एकादशी की पूजा कर लें, माँ तुलसी को आप जो है वो जड़ों में दूध चढ़ाएं, जल गंगा जल चढ़ाएं, उनको सुहाग की समस्त सामग्री समर्पित करें, चुन्नी ओढ़ाएं, साड़ी वगैरह जो आपने बनाई है वो उन्हें पहनाएं, और आप उनकी साथ परिक्रमा कर लें। ये भी तुलसी विवाह माना जाता है। याद रखें कि वो तो उनकी पत्नी है। जैसे कि आपने मंगलसूत्र लिया, आपने शालिग्राम जी से छिला के उनसे चढ़ा के और उनको पहना दिया, चुन्नी आपने ली, वो शालिग्राम जी को आपने हल्का सा टच करके माल तुलसी को पहना दी। ये भी तुलसी विवाह का ही विधि है। दो तरीके हैं, या तो आप पूर्णतः आयोजन करिए, या तो फिर आप साधारण तरीके से माँ को सुहागिन रूप में, सुहागिन स्वरूप में तैयार करिए और उनको प्रार्थना करिए, और आप पति पत्नी दोनों लोग मिलकर उनके सात बार परिक्रमा करिए। ये भी उनका विवाह ही माना जाता है।
सो दोस्तों, ऐसे साधारण तरीके से भी आप पूजा कर सकते हैं। हमेशा एक बात याद रखिए, बहुत सारे लोग मुझसे कहते हैं दीदी शास्त्रों में तो ये लिखा है वो लिखा है। शास्त्र में जो लिखा है वो गलत नहीं लिखा। आप कोई भी शास्त्र उठा के पढ़ेंगे ना, उसमें स्पष्टीकरण है इस बात का कि कलयुग एक ऐसा समय आएगा जहां लोग स्वयं अपने धर्म पर उंगलियां उठाएंगे, स्वयं अपनी ही मतलब भगवान पर उंगली उठाएंगे। सो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, तो कलयुग का नेचर है, कुछ भी हो सकता है। बड़ी चीज़ क्या है, हमारी अपनी श्रद्धा क्या है। पूजा पाठ भक्ति सदैव अपनी श्रद्धा, क्षमता और आपके जो आय का मार्ग है ना उसके अनुसार ही की जाती है। सो जो आपकी क्षमता हो आप उसके अनुसार करें। जैसे कि आप श्रृंगार की सामग्री ले आए, चुन्नी ले आए, मंगलसूत्र ले आए, कुमकुम चंदन ले आए, ये सब आपने माँ तुलसी को समर्पित अगर किया है, ये मानते हुए कि आज माँ का विवाह है और ये हम माँ का विवाह उत्सव मना रहे हैं, तो ये भी तुलसी जी का विवाह ही माना जाता है, ठीक है। तो आप भिन्न प्रकार के भोजन बना के माँ को समर्पित करें, श्री शालिग्राम जी को समर्पित करें, सब्जी, पूड़ी, खीर जो भी आपने बनाई है वो समर्पित करें। जो भी चीज़ें आपके पास उपलब्ध हैं, जो वस्तुएं आपके पास उपलब्ध हैं, वो आप ईश्वर को समर्पित करें, दान दक्षिणा ईश्वर को चढ़ाएं, परिक्रमा करें। इस तरीके से भी साधारण विधि से आप विवाह कर सकते हैं। अगर आपको संपूर्ण डिटेल जाननी है, मैं वीडियो कम्युनिटी टैब में शेयर कर चुकी हूँ और कर दूंगी आगे, सो आप उसको जो है वो चेक कर लीजिएगा। इससे संबंधित शुभ मुहूर्त मैं कम्युनिटी टैब में शेयर कर दूंगी, सो आप वीडियो को जो है चेक कर लीजिएगा। बहुत सारे लोग कंफ्यूज हैं, कब है, सैटरडे को है या संडे को है। रविवार को तुलसी जी का स्पर्श किया नहीं जाता है, एकादशी तिथि सुबह तक रहेगी। हम तुलसी जी का विवाह पंद्रह तारीख सोमवार को करेंगे। वैसे भी रविवार को हम तुलसी जी को स्पर्श नहीं करते हैं, उन्हें छूते नहीं हैं, टच नहीं करते। सो बहुत सारे लोग मुझसे कह रहे थे दीदी तुलसी जी का विवाह कब होगा, तो तुलसी जी का विवाह जो है, जो तुलसी विवाह है वो सोमवार को पंद्रह तारीख को है, पंद्रह नवंबर को। और मैंने देखिए पंचांग लेके रखा हुआ है, इसमें आपको इस पंचांग के जरिए भी दिखा देती हूँ, इसमें भी इसी चीज़ का उल्लेख है। ये देखिए, ये देखिए लिखा हुआ है पंद्रह तारीख तुलसी विवाह, ठीक है। तो इस तरीके से बकाया के जो भी शुभ मुहूर्त है मैं शेयर कर दूंगी। सो जो तुलसी विवाह का आयोजन है वो सोमवार को होगा पंद्रह तारीख को, चूँकि रविवार के दिन तुलसी जी का स्पर्श नहीं करते हैं, ठीक। सो दोस्तों आशा करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, फ्रेंड एंड फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलें। मैं मिलती हूँ विद न्यू वीडियो, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे, बाय बाय दोस्तों, बाय बाय।